अब इस वक्त आपके परसन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं और उनका क्या नेक्स सेक्षन है आपको लेकर क्या रहेगा वैसे मैं आउट आफ होगा इस फोड़ा में बाहर आई थी दिवा ली थी व्यक्रेशन थी बट मैंने सोचा था कि मैं जहाँ से जहूं कि आपके लिए डेफिनेटली निकालूंगे तो हम आज के टॉपिक के उपास स्टाट करते हैं जन्र कलेक्टिव अपको छोड़ दीना है तो चलिए स्टाट करते हैं रिडिंग के उपर क्याल करते हैं हमारे पहरे अर्केंज माइकल को अब बहुत अच्छा रहे हैं तो अब इस वक्त उनके बारे में क्या सोच रहे हैं परसन तो बहुत अच्छा सोच रहे हैं कंफीजन में हैं कॉस्रोड पर खड़े हैं हो सकता है दो सिट्वेशन में हैं इस वक्त आपके पासन आरे पापे नहीं सिट्वेशन काफी हीवी है मुझे लगता है कही और मैरिण है आपके पासन इनकी अलड़ी कही और शादी हो गई है यह पासन आपसर रीकंसिलेशन रियूनिन करना चाते हैं काफी सारा वर्क लोड है आपके पासन के इपद हो सकता है इस पासन ने रिष्टे को इंड कर दिया हम आपके साथ बट्य पॉर्षण अभी एक्षेन लेना चाहते हैं। रिस्टा थू इन्हें डिफिनेटली कतं तो कर दिया था। ये रिस्टा आपके लिए वड़न बन तो डिवोर्स के बाद चल रही थी आप दोनों में, तो उस परसन क्रॉस रोड पे खड़े, आपको डिवोर्स रोड पे खड़े हैं, आपके लिए अक्षिन लेना चाहते हैं, और अगर यह आपके साथ मैरेट नहीं है, यह सिंगल परसन है, तो हो सकता इनके उपर बहुत ज साइड में रग दिया था, या फिर लगबग खतमी कर गिया था, और अपने जो लाइफ यह उसके उपर उन्होंने ज़्यादा द्यान देने शाहिए शुरू कर दिया था, यह सिट्वेशन हो सकती है, तो यह परसन आपको न्याय लेना चाहते हैं, फाय और सोर्स, कॉन्फ इसलिए आपके लिए यह काड़े से आगे थे, बहुत का सारी काड़ों में यह परसन शुरूआ करना चाहते हैं, नहीं स्टार्ट करना चाहते हैं, अगर यह कोई सिंगल देख रहे हैं, तो मुझे लगता है, इनके लाइफ में कुछ प्रॉब्लम चल रहे थी, हो सकता है, कुछ ठीक नहीं था, तो इनके लाइफ में वर्कलोड बहुत था, ड्यूटी बहुत थी, रिस्पॉन्सेविटी बहुत थी, इस वजए से यह परसन शाएट जब आप इनको कुछ रहे थे, उस वक्त यह परसन आपके लिए कुछ ज़्यादा कमिट्मेंट देना, या फिर इस रिलेशनशिप को आगे लेके जाना, शायद इस सिचुशन में नहीं थे इस परसन है, और इनकी कुछ ऐसी हालत नहीं थी, सिचुशन नहीं थी, या फिर इनमें इतना स्ट्रेंथ नहीं था, इनमें इतना करेश नहीं था, इसलिए हो सकता है कि इन्होंने इस रिलेशन देना चाहते हैं, हो सकता है आप इस परसं को हमेशा commitment के लिए को security को लेकर, stability को लेकर हमेशा आप इस परसं से जगड़े करते हैं, या फिर आप दुनों का communication कंफ्लिक्ट में बदल जाता है, तो यह परसं यह सोचते हैं कि जड़ा से जड़ा क्या होगा कि थोड़ा conflict होगा, पर इक नहीं स्टार्ट तो definite करना है, यह परसं आपके towards एक traditional marriage के उनको करनी है, जैसे इस बार ही में सोच रहे हैं, इनको करनी है, पर दौराय पर खड़े हैं क्योंकि हो सकता है कि अभी भी हालत इतनी इनके लिएसे चाहते हैं, वैसे शायद stable नहीं है, खास करकर single वालों के लिए बात हो रही है, या फिर आपकी relationship को लेकर इनके family में कहीं conflict चल रहे है, जो चीज़ी इनके लिए बड़न हो रहे है कि यह शायद आपका पक्ष रखने सक्षम नहीं हो रहे हैं, कि इनके पास इतनी stability नहीं है, तो शायद इसा सोच रहे हैं कि जब अपने पास completely stability हो जाएंगी, तो शायद यह आपके towards आया और आपको एक offer गए, यह लंबी समय से शायद आपके पास इस energy में रहे होंगे कि जब मेरी stability हो जाएंगे तब मैं करते हैं, clarity इनको मिल गए और या फिर confused mindset इनके अंदर से चला गया, इनके mindset से confusion चला गया, इनको देना है justice, इनको देना है न्यार, और अगर extramarital relationship था तो आपके पासन ने हो सकता है कि यह वही इन्होंने अपनी उस family को शायद ज्यादा ध्यान दिया और उन्होंने आपके स इनका financial status ज्यादा strong है और आपके person को उनसे financial काफी help मिल जाती है और इसलिए आपके person अपने life में ज्यादा कुछ struggling को करना ना पड़े इसलिए यह person compromise कर लेते हैं और इसी चक्कर में इन्होंने आपको sideline कर दिया तक उस वक्त उनकी priority, stability, life में भी शान्ती, easy सहाई रही हो और इसलिए इन्होंने हो सकते हैं कि आपको compromise कर दिया हो या फिर आपको यह बोला हो कि आपके साथ रिष्टा अगे continuing करना चाहते है बट मुझे ऐसा लगता है कि यह person अब आपसे start करना चाहते है, यह single married और extra marital जो भी relationship रहा हूँ, उनकी person क्या सोच रहे हैं, उनकी cards इतने आपके relationship से वो दो बर आपके life में आना चाहते है, अब strength को clarify करते हैं, strength को clarify कि या confused mindset में ही रहे थे, तो वहां से इनकी लिकनने की बात आ रही है, clear decision लेना difficult है इनकी लिए, बट यह person decision लेंगे, action mode में यह person आ चुके, 12 of fans with king of fans, 12 of swords with king of fans, तो दोनों energy आ गए हैं यहाँ पे किस के लिए, strength के लिए, अब उनके और से वो जो difficult situation थी, decision लेने के लिए इनको बड़ी problem हो रही थी कि कौनसा decision लेना है, और ही भी एक कार्था, to up and tackle, तो दो situation में definitely आपके person है, जहां से यह person परने कर पा रहे थे, कि जाना किसके साथ है, कि करना किसके साथ है, किसको priority देनी है, तो यह confused mindset चला गया है, और एक strong position में strong mindset में आ चुके है, action लेने के, आपके towards यहां पर आई चीज लवर के, मिलना है इनको यह ताह है, confusion चला गया है, जरीन वाली situation चलेगे, यह हो सकता है, compromising चल रही है, separation mode चल रहा था, और आपके person को भी काफी heavy रहा है, यह separation mode, third party की वज़ से यह separation mode आप दोनों को चल रहा था, health issue रही होंगे आपके person के, काफी struggle चल रहा है, आपके person के life में, emotional, physical, duty, responsibility, सारा burden आपके person अकेले क्यारी कर रहे है, और हो सकता है, relationship में जो separation को बिलाता, आपके कारण, तो आपसे separation करके, इनको जो emotional, physical burden हो रहाता, तब यह person चाहिए इनको यह चीज यह इतनी क्या बोलती है उसको, bear नहीं कर पार है person, separation इनको ज्यादा burden दे रहा है, तो यह person वापिस आपसे team up होकर, एक मिलना चाहते है, वापिस एक रिष्टा शुरू करना चाहते है, partnership बढ़ना चाहते है, death को verify करूंजे, अगर यह एक्स्टा मेरेटर रिलिशेंशिप है, तो यह relationship hidden ही था आप दोनों का, यह कभी आप इस relationship को hiddenly, secretly ही carry किया था, इसके लिए आपको आपके person के उपर trust नहीं रहा हो, यह फिर आप married है, यह single है, और आप आप इस रिलिशेंशिप को hiddenly, secretly ही carry किया था, इसके लिए आ आपने बोला हो इनको की relationship को hidden रखेंगे, secret रखेंगे, that's why आपके person के मन में आपको लेकर काफी trust issues एकिया, आप इस relationship के लिए बारे में सच में सोच भी रहे हैं, और हो सपर यह बात में आपके लिए बोले ही, यह आपके साथ हो रिमीस, आप single है, यह person valid है, और इनों ने देने का वादा किया है, पर relationship अभी भी official नहीं किया है, इसको secretly रखा है, खासकर अगर उनकी family है तो, दुसरी बात अगर यह twin flame connection है, और यह relationship मुझे लगता है, लंबे समय से आपका hidden रहा हो, बट इस mattress issues रहो, boundaries आए हो, limitations आए हो, इसके कारण ही relationship कतम हो गया था, वापिस यह person इस relationship को दोबारा start करना चाहते है, इमोशनल यह person काफी हो रहे है, और इनको इस बात का अंदाजा है कि इस चीज के लिए जो reasonable, जो reason रहा है, ending का, तो आपके person ही रहे होंगे, इनका emotional इसको सपोर्टिव नहीं होना, hidden रखना, चीजें सी creative रखना, जिससे कारण आपके मन में बड़ा लाजमी था, ऐसा इस person ने किया है, और अगर ही आप तोनों का वारे relationship है, तो definitely आपके person की कुछ इसे हरकते रहे होंगे, इसके चलते हैं, आप फिर ने इनके साथ relationship खतम कर दिया हो, या फिर इन्होंने अपने secretive relationship को क्यारी करने के लिए आप से रिष्टा खतम कर द relationship में partner से, और ही दीरी दीरी कतम होते होते हैं, जो emotional दूरी आती गई, emotionally आप दोनों में जो separation आता गया, जिसके चलती relationship कब कतम हो गया emotionally, पता ही नहीं चला, बट आप इनको miss करते हैं, आप इनके attention, इनका प्यार, इनका emotional support, आप permission miss करते थे, तो आपके वो spouse, आपके वो partner अब आपके बारे में फपी सोच रहें, जैसे कि इनको फिर से, उस married relationship को start करना है, जो उनकी ही कारण कहीं न कहीं खो गया था, बट बात यहाँ पर एक message भी आ रही हैं, कि जिस trust issue के कारण आपने इस relationship खतम कर दिया था, तो दिखे एक रिष्टा बनता भी हैं, तब भी कुछ बा रहे हैं, hidden issue रहे हैं, secretive बाते रही हैं, trust issue रहे हैं, हो सकता है यह person खुदी खतम कर दे इन चीज़ों को, जिसकी वज़े से आपके relationship में problem आ रहे थी, king of source के इनको जा रहे थी, कि जो बाते भी मैंने आपको बताई, आप दोनों में यह cold shoulder, ghost करना, बाते कम करना, बिल्कुल less communication करना, या फिर rudely, cut to cut बाते करना, यह जो situation आप दोनों में हुई हैं, इसका reason कुछ न कुछ hidden and secretive, fishy behavior रहा हो, आपके partner का, आपके towards, तो यह आपके partner यह सारी चीज़ी खतम करना चाते हैं, आपके towards, जो कुछ भी थी, relationship से, रिष्टे से, king of facts को clarify करा हैं, यहाँ पर, night of source, द कर अपके life में दोबरा आना चाते हैं, तो मुझे लगता हैं, इनके action काफी fast हो रही, और जब यह person आ रहे हैं, तो शायर एक big change के साथ यह person आ रहे, positive action के साथ आ रहे, कि, वक्त अगर अभी भी आपको लगता है, तो दिखी, इनके action completely ready है, तो यहाँ पर आप इस बात को है, तो आपका difficult decision था आपके person को आपको लेकर देखे, अगर यहाँ पर है, है elephant, एक किसे twin flame का spiritual union भी लग रहा है, अगर twin flame concept आपके person को पता है, तो हो सकता spiritual union आप दो नहीं हो सकता है, सबसे पहला message, दुसरा message है कि बहुत difficult था आपके person को, आपके towards आना या फिर आपको approach करना शादी के लिए, बहुत difficult था, पर फिर भी यह person एक difficult decision लेते होए दिकरे, आपके towards जो आपके लिए अपने आपके एक justice, अपने आपके लिए नय सावित हो सकता है, है elephant की दो बार इन चाहिए, आप जिन से deal कर सकते हैं, वो काफी mature and wisdom ऐसे person हो सकते, काफी intuitive हो सकते, strong हो सकते ह religious mentor हो सकते है यह person, एक अच्छे position पर है, mature person है, इनकी guidance फॉलो करते हैं, इनकी guidance लेते हैं लोग और यह लोगों को perfect guidance भी देते हैं, different different problems के लिए, justice की बात बताएं जै, हाज आपको नयाय दे रहे हैं, मैंने वही बोला, यह person आपको approach करेंगे, apology के साथ यह person आएंगे, नयाय आपसे, dispute बहुत करते हैं आपके person आपसे, इस बात के लिए मुझे लगता है, यह person एक नयाय देंगे आपको, एक नयाय देंगे, यह थोड़ा सा मुझे दिक्कत हो रही है, चीजों को, हमरा setup कैसा होता है, एक बार बैठ गया तो बैढ़ गया है, अब देखते हैं सब कोई इसके face of coins, जी, हाँ, start करना चाहते हैं यह person, जैसे की cycle complete हो रहे है, आप दोनों के relationship में, problem limiting cycle था, शायद वो complete हो गया है, और यह person आपकी tours आना चाहते है, एक start आपको करना चाहते, एक successful action के साथ आ रहे है, यह person, opportunity काफे available है, इस relationship में, हो सकता है, यह person आपको लेकर कही plan भी क आपनी का plan कर रहे है, एक नई दुनिया में, यह person आपको लेकर कदम रखना चाहते है, very good energy, fire of source को clarify कीजिए, fire of source को clarify कर रहे है, जगड़े कर दो, और इसने में faces start कर दो, हो गय थे, जगड़ों की वज़े से relationship hang था, stuck था, कुछ जा नहीं रहा था, तो यह person थे approach करेंगे, द अपल में मुझे लगता है, जगड़ा हुआ था, separation mode चल रहा था, meditation, healing, सारी चीज़े चल रही थी, हो सकता है, आपके person बीती दिनों में spirituality से connect हो गए है, meditation अगर आशीजिक करने लगे है, कुछ न कुछ spiritual practice follow कर रहे है, जिससे हो सकता रिकनी हो गई है, जिससे हो सकता एक person का wisdom बढ़ गया है, आपको लेकर एक action लेनी की, strong courageous moment आपके person में आ गई है, यहां पर meditation, spiritual practices, spiritual awakening, यह भी एक second thought में यह भी message आ रहे, अगर कोई यहां पर twin flame couple देख रहे है, जिससे हो पता है, और काफे matured है, काफी spiritual practices से जूड़े होए, कोई twin flame couple देख रहे है, divine masculine divine feminine और कोई feminine इंतधा कर रहे है, फिससे आपके masculine आपके life में आना चाते है, हाँ definitely ही, अभी आप तोनों का एक separation बहुत चल रहा है, इसके चलते चीज़े काफी distorted लगती है, आपको नासे से कार्मी की connection आपको लग रहा है, बट यहां पर चीज़ें आपके फे और में होने इसके बहुत करने वाली है, यह पॉसन आपके towards आना चाते है, जिनसे deal कर रहे है, इसके life में इसके फिमेल है, जो money minded है, ग्रेडी है, इनकी नजर आप दुनों की relationship में रहती है, तो इनके बचते बचाते है, आपसे connect होना चाते है, एक start करना चाते है, हो सकता है, इनसे आप आपको कोई communication receive हो, क्योंकि यह already जिस पचड़े में फसर है, जिस भी कीचर में आपके पसर है, वहाँ से इनका निकलना बड़ा मुश्किल है, इसमें ज्यादा हमें खुश होने के या पिलिए से आप होननी के जुरूत है, यह होता है, यह किसी किसी का life का lesson होता है, तो इसल सोच उनकर या फिर देखकर अच्छा लगता है, कि जहां कहीं भी है, आपको stop कर रहे हैं, अगर आपको block कर दिया है, बात नहीं कर रहे हैं, क्योंकि अब जहां पिलिए से वहां से आना तो मुश्किल है, और वहां से आना भी चाहें, तो आप कितना इनको entertain करेंगे, आप कितनी इंट्री देंगे अपने लाइफ में, यह सेकेंड वाला बड़ा भी question है, तो ऐसे में सिर्फ इतना कर रहे हैं, आपको stop कर रहे हैं, और जब आपके लिए इनकी कुछ action आती है, जाती है, तो इनके उपर नजर रखे हुए, कोई इनके फैमिली में मही लाए, जो greedy है और जो काफी selfish है, money minded है, इसका पूरा देन आपके person के उपर है, और आपके person को पता है, कि इनके उपर नजर रखे जा रही है, तो यह अपने आपको protect करते आ रहे हैं, second message है कि यह person आपके बारे में जनकर ले रहे हैं, आपके बारे में research चल रही है, क्योंकि इन्होंने planning बन जाएं गे, आपके person आपको protect कर रहे हैं एक तरीक यह से, इनके आपके person को यह लगता है कि इनके उपर तो नजर है, बड़ कोई आपके उपर भी नजर रखे हैं, कोई आपके उपर भी अटाक करने के कोशिश मे हैं, तो यह person है Tabii Doow, आपको भी protect कर रहे हैं. आपको इनका प्यार आ चोग है, आपके एक loving and nurturing energy बड़े मिस करते हैं आपके पासंग, यादारी आपके पासंग को, आप ही इनके life में deserve partner हो, ये बात आपके पासंग बड़े अच्छे से समझ गए, बड़ प्रॉब्लेम के हैं है कि इनके मन में एक fear है, इनके मन में एक डर है, कहीं आप इ इसे में Tuesday जाने वाली हूँ गाइस, तो जो हो सकता है, Tuesday night या फिर Wednesday morning से, अपने ही निया पे रिलिंग मिल जाएगी, ये ममी की काफे health खराफ तो मैं आई थी, ममी के यहाँ, इक को आपने ममी के पास आई थी, खोशिश कर रहे थी, इनके अब जल्दी से ठीक हो जाए, कुछ ही लिए इनको देनी थी, तो ये सब से important time है, आज की गड़ी में मेरी लिए था, तो चलिए, फोकॉस करते है, एडी के उपर, ये अर्केंजर माइकल, ये अर्केंजर फाइल प्रीज आईए, हमसे जोड चाहिए, मैं जानना चाहती हूं, मेरी जो भी दर्शे कुड़ों देख रहे हैं, तो इनके परसन का next action towards इन क्या है, प्लीज गाइड में अर्केंजर माईकल, आज़ी फ लिबंटेकल देना चाहते हैं, आप ये पासन कहिते हैं, काफिक्त है इनको, जुझे लगता हैं, आपको भी कुछे ने बपस दे ली है, या फिर डूपरी बात करी है, या फिर डूपरी ये गार्परी से दिया है, येपासन सश में, किसे ऐसे पचड़ में पच्छ रहे हैं एसे जमेले में पच्छ रहे हैं कि यहां सी मेरा निकल ना मुश्किल है छोड़ तो दिया है आपको वट वहां पे चल देए कंपेरिजन वहां पे एक बास सामने आ रही है अब तक सर्पार्टी का पूरा अच्छे से फैस देखा नहों अब इनको सामने कि आ रही है पता है था आपने हो और पाप यहां पर मस फुश फुस फंस गये वहां पे इनको हो रही इंप बात को लेकर स्ट्रेज भी हो रही है अपने आपको बड़ा बालेंस करने के कोशिश कर रहे हैं तो थी थारपार्टी के वजए से इंज़ित वहां है आपको 9 मेन यह नो सालों से होई चीजे, स्टार्ट करना चाते हैं, यह परसद एक स्ट्रक्शन में बहु ही दिक रहा हैं, बाट यहां पर काफी सारे लोगों से जगड़ा इनको करना पड़ेगा, आपके साथ इनको अगर कुई रिस्ता आगे लेके जाना है, इनको बहुत लोगों से जखड़ा करना पड़ेगा, हो सकता इनके लाइफ में अल्ड़ेडी third party, कोई merit person देख रा है, इनके लाइफ में अल्ड़ेडी कोई third party मोजूद है, और हो सकता इसे third party के चलते, पता तो इनको की third party काफी toxic है, इसके बाद भी इन्होंने आपको रिजि वेसी कुछ हालत आपके person के हो गई है, काफी pressure है आपके person के मनने, ऐसे मैं सोचते हैं कि इन्होंने सच में वो decision जो लिया था, सच में बहुत जादा गलत ले लिया था, इन्होंने अपने life में options से इनको जादा priority दी थी, और शायद आपके बताने के बादा, आपके छेताव इन्होंने चूस कर लिया, अब आप इनके लिए बन जाते ही, healer आप बन जाते ही, इनको balance करने का जरिया आप ही हो, आप इनको peace देते हैं, तो ये person definitely आप से जुनना चाहते हैं, एक harmonious relationship आपके साथ ये person बनाना चाहते हैं, बनाते हुई भी भी दिख रहे हैं, आपके साथ initiate करेंगे, बिट मुझे लगता है, जी situation में ये स्टफ कोड़े हैं, वहां से निकलने के लिए इनको time लगने वाला है, अब इनको ऐसे ज़ोगों से पंगे लेने वाले हैं, हो सकता है, इन्होंने आपके बताने के पाउजोद भी किसी के साथ legally रिस्ता बना लिया है, अब अब आपके पासं को फिस लेजली ही एक जैसी के डिवोर्स लेना, ऐसा कुछ करना पड़ेगा इनको, तब तक ये पासं अके लिए डिफेंसिव रहेंगे, अगर आपको डिवोर्स के नोटिस दे दी थी या फिर आपको डिवोर्स ये दिया था, तो अपने गलते पी वे पश्ताते हुए दिख रहें, अपने आपको काफी एसा ये मजबूर समझते हुए दिख रहें ये पासं, फिर में आपके से जूड़ते हुए दिख रहें, बैलनस बनाते हुए दिख रहें आपके साथ भी, पर इनको भी पता है कि अब जो रिष्टा है, जो सिटूशन है काफे difficult हो गई है, और अगर आप single और यह person कहीं और married है तो हो सकता है, इनके शायद responsibility बहुत जाता है, काफी सारी लोग, responsibility, duty इनकी उपर जादा है, तो यह person उन्हीं में जादा trapped है, और यह आपके लिए commitment ने दे सकते हैं, बट आप से emotionally जुनना चाहते हैं, आप से इसके जादा आपके person आपको शायद कुछ नहीं दे पाएंगे, यह एक आपके person इस बात से शायद एक confirm decision आपको बदा दे, या फिर आपको यह बता सकते हैं, कि थोड़ा टाइम और आपको बेट करना पड़ेगा, hard work लेना पड़ेगा, यह आपको बोश सकते हैं, कि मुझा आप दोरे में होते हैं दिखरें, शायद आपको बोल देंगे कि अब अपनी जी action एक वितली लो, otherwise हमें रिलीज कर दो, इसे कुछ आप बताते हैं दिखरें, लुक्सा पंटे कल के ना जी, बताएं जे, जी ना इना ओ सोर्स, यह इनों ने दिखिए, वही काड आते, मैं व इतनी perfect decision देते हैं ना में, कि क्या बताएं, बहुत unhappy आपके पास हैं, deeply unhappy, बहुत stress है, breaking point पर आगे हैं आपके पास हैं, इनकी चीजे जो हो रही हैं, मैं तो बया नहीं कर पा रही हूँ, बहुत जादा fear, anxiety में, anxiety में, आपके पास हैं, ग्रचे सी इनको guilty है, बहुत जादा guilt है, कि इन्होंने आपके साथ बहुत गलत किया था, अब यह आपको जैसे कि दिखने, six of pentacles, यहाँ पे भी justice की बात आती, यहाँ पे भी justice की बात आती, यहाँ पे अगर आप देखते, काड दिख रहे हैं कि आपको, एक मिनट में कैसे आपको जैसे के न्याए देना चाहते हैं, आपके साथ हमने बहुत गलत किया, तो guilt के साथ, कि इनको balance करना है, इनको इनको बालनस करना है, कि पॉसन आते हुए दिख रहे, गिल्ट के साथ आते हुए दिख रहे, वो भी, हाँ आपके, हो सकते हैं, हाँ, लिखे बात, end of cup and justice इन्हों ने किसी और के चलते हैं, आपको divorce दिया गया, तो उनलगता है, ट्राप होगे वहाँ पर, आपको divorce देकि किसी और के साथ रिष्टा बना लिया, आप वहाँ पर ट्राप होगे, अब वहाँ से निकल करें आपने टूर्स आना चाहते हैं, इस बात को लेकर बोलने व कुछ गलत हार्षवर बोल दिया था, इस बात को इनको पच्तावा भी चल कर होने वाला है, अगर इनकी already toxic marriage relationship चल रही थी, और इन्हों ने इनको बहुत बले action ले लीना जाए तो आपने इनको बोला भी था, कि ये चीजी कभी रुखने वले हैं नहीं तो आपको decision लेना है, ले लो, वो सकते हैं, उस वक्त आपके पॉसम को ही लगा है, कि आप इनकी family को तोड़ना जाते हैं, इसलिए आप इनको बढ़का रहे हैं, इनके family के किलाब, ऐसा मुझे किसी की बात आ रही हैं यहां पर सुनाई दी, कि बढ़का रहे हैं हो ऐसा करके, और ये आपकी उप आपके साथ और रिष्टा कर दिया, और वहां पर ट्राप हो गए, तो, कि आपके साथ इनको family लगता था, इसलिए इनको आपका opinion हो, आपके लिए stand लेना हो, ये चीजी इतनी माइन नहीं रखते थे, बहुत फॉर हंटे ले ले थे, पर जब आपने पड़ी अहम वली बात इनको बताई होगी, तो इन्होंने बात सुने ने होगे, जहां पर कोई सिंगल परसन है, तो इनकी family हमेशा आपके विष्टे को अपोस कर रहे है, होने नहीं दे रहे है, आपने इनको रखता है, आपके family काफी toxic है, काफी selfish है, हिनको सिफ आपके पैसे से, आपसे मिलेवान स्टेबिलिटी से मतलब है ऐसा कुछ आपने बताया है और इन्हों ने अपने फैमिली की साहिट लेते हुए आपको कुछ अभी सीवर्ट बोले है या फिर आपको उस कारण आपसे प्रेकप किया है यह चीजी होई थी अब उस बात के लिए इनको लगता है कि यह साच में वह स महिला हैं जिरूने आप दोनों में मिंसेंडर्टेंद नहीं करना आप दोनों में इमोशनल थालारे लेंशुरुकर दिया था और आपने बताया था आपके पसंद को कि इस बात मारी ना हो यह तो इस बात कि लिए मुझे लगता है तुछे लिए अब देखते है नाइन आप सोर्स को क्लेरिफाइ करते हैं इस क्लेरिफाइ नाइन आप सोर्स बहुत अची विदिन आरे भाई इसे टावर हां इन्होंने ब्रेक अप कर दिया था ना आपके साथ जी है रखाएं यह कितानटे है किसी की अेरे मार्ज हुई है तो उसके चलते ही इन्होंने आपसे ब्रेक अप कर लिया था या फिर ही सेंगल है तो हो शकते इनके फैमिली में कोई आसे पासान- इसे हाउस्टिंग या फिर मुखिया er के जिनकी बात मानी जाती जिनका कहां माना जाता है और उनकी कहने की उपर ही उन्होंने आपसे ब्रेकप कर लिया था आपसे साथ चादी करी नहीं थी अभी किसी के साथ शादी करी नहीं थी मिस आपके साथ शादी नहीं करी इन्होंने अपने फैमिली की बात मान कर, इनके फैमिली होल्डर की बात मान कर, जो मैंने ही इनके बात मान कर, और हो सकते इनी की बात मान कर, इन्होंने कई और रिष्टा बना लिया था, अब उस रिलेशिंशिप में टॉक्सिसिटी चल रहे है, उस रिलेशिंशिप में प्र वो सकता है कि आपके साथ इनकी ट्रेडिशनल मारेज होई थी अब यहां पर थर्ड पार्टी वाला रोल इनकी लाइफ में किसी और पर रोमेंटिक पार्टनर के आजाना उनके साथ इनका लीविंग रिलेशन्शिप के बाद उन्हें नहीं हो सकता है थर्ड पार्टी को अच्छा नहीं लगता था रोनहें शुरू से कोशिश करी थी आप दोनों में अच्छे ना बने जगड़े हो जाए तो लंबे समय से कोशिश कर रहा था इसको इनका फामिली से हो सकता है बीनके फादर इनला हो सकते है या फिर किसी के जेट जी मुझे लग रही हो सकता है या फिर को ऐसे बड़े पास अभी फिमेल भी हो सकते है मदर इनला जो इठाने ना ना इसा कुछ भी हो सकता है जिनको इस रिष्टा अच्छा नहीं लगता था उन्होंने हमेशा कोशिश करी कि आपके साथ रिष्टा खतम हो जाए तो हो सकता है एक ना एक दिन आपके पा बात बराबर इनके लाइफ में रहे हैं अब इनको अपने इस गलती के उपर पच्टावा हो रहा है अब देखते हैं 7-1 cup के ना जी बताहिंगे सेवन आपको यहां पे ग्लारफाइब कर रहा है सिक्स ऑफ सूर्स यह परसन आप्शन के वजह से आपके लाइफ से दूर चले गए थे बट यह पर स्ट्रावलिंग करके आपके लाइफ में आ रहे हैं इस वक्त आपके ऊपर पुरी नजर रहे हैं आपके एक्टिविटी के जा रहा है इस बात के लिए चीज़े क्या हो रहे ना कि नजर रखना आपकी इंफोर्मेशन निकालना और फिर आपके पास आना यह चीज़े आपके पासन इस वक्त कर रहे हैं और निक्स्ट आक्शन में पासन करते हैं अगर आप दुनों का लॉंग डिस्टंस तो डिफिनिटली है आ यहांँ पर टेमपराट्राष को प्रफाइब कर रहा है क्या तो शेवन वन छिप्क सट कशस्ट बढ़ रहा है तो शेवन आप दो बहूंत के लाइफ में या फिर विदिन 7 मन डिसन से आपका रहा है मुझे होता है दीख रहा है यहाँ पे दोनों बार Archangel Michael ही मुझे जीनोट है Temperance में भी और Judgment में भी तो यह Divine की उपर सपोर्ट कीजे Angels की उपर, Angelic Healing की उपर सपोर्ट कीजे तो यहाँ पे Divine ही आप दोनों का reconciliation, union करते हुए दीख रहे Past का आपका वही Person जो आपको छोड़कर चला गया था बहुत-ी ब्रूटेली आपसे Heartbreak करके चला गया था आपका दिल तोड़कर चला गया था किसी किसी के लिए बात आ रहे ज़िए सुसाइडल किसी के अंदर तोट आ रहे थी इस Person के चले-जाने के बात तो इतने हेवी ब्रेकप करने वाला परसन दो बार आपके लाइफ में आ रहा है, इस बार आ रहा है तो वो काफी हील हो के आ रहा है, इस बार आ रहा है तो काफी बैलन्स करके आ रहा है, इस बार आ रहा है तो इस बीग चिंजिस के साथ आ रहा है, अब जिखते हैं यहाँ पे, इस आपसे नई स्टार्ट करना चाहते हैं, अब आप जो पसन आपसे मिलने वाला यह भी हो सकते हैं, आपका past life lover है, यह past life love connection आपका इस पसन के साथ है, चाइडूल प्रेंट हो सकते हैं, या फिर यह पसन आपके ही किसी mutual friend से आपसे connect होकर अपने relationship को balance करने की कोशिश कर सकते हैं, अब ही बीश में आने वाली जो party जिनका pool बना कर आपके person आपसे जुनना चाहते हैं, या आपकी कोई relative हो सकते हैं, या फिर आपकी mutual friend हो सकते हैं, या फिर इसे पसन हो सकते हैं, जिनके आपके साथ अच्छी bonding बनते हैं, आप इनकी बात follow करते हैं, तो एक separation mode चल रहा है, इस जो कुछ भी problem चल रही थी, आपके life में एक right solution के साथ ये person आ रहे, शायद ये solution ऐसा है कि जिससे बाद में कोई separation mode आई नहीं, 7-a pentacle को verify कर रहा है, आपके लिक पता है, पेंजय माइका 7-a pentacle को verify कीजे, जी हा, मैंने बोलाना है कि big change के साथ आ रहे आपके person, right solution के साथ आ रह है, ये person अपकी care तो पूरी करेंगे, एक family है, तो family की responsibility उठाएंगे, ये person लाएंगे, और इस बार इस relationship में, इस सोच समझ कर एक decision देने वाले, fruitful बनाने वाले, इस relationship को, और वो भी अब एक perfect decision के साथ, ambitious decision के साथ, पट इनके मननी ये डर हमेशा है, कि आप इनको reject तो नहीं कर जिनके कारणी सोचने पर मजबूर हो जाते हैं, आपके tours आते हैं, तो आपके इसके उपर clarity मांगेगा, और आपके person को पता है, कि इनके पास अगर उस problem के लिए solution नहीं है, और उस problem के लिए इनके पास partial solution है, मिस इनके life में को ऐसी female है, जिनको वो निकाल नहीं सकते, और आपके person के पास कुछ partial solution है, तो इस बात को लेकर आपके person के मन में फिर रहेगा, कि आप इनसे convince होंगे या नहीं होंगे, I don't know किस के लिए था, पटे, tip, message किस के लिए था, जो कुछ भी आप दोनों के जगड़े थे, ये person sort करेंगे, नापेंटे करेंगे, नापेंटे करें दिस्टब हो रहा था, या फिर stable नहीं था, तो उनको लिए good news है कि उनके relationship में financial stability आती हुए दीख रही है, ये person definitely आपको एक good news हैंगे, जो jealous है, आपके relationship से जलने वाले भी काफी लोग है, जगड़ा लगने भी काफी लोग है, तो शायर उनके ऊपर completely perfect solution आपके person निकाल दिय कि परसन भूलेंगे आपके साथ, कि इनको आपके साथ इस relationship को आगे लेके चाहने, कि आये हैंगे इसलिए आपको justice जैने के लिए, please clarify now, justice, justice को clarify कर रहा है आपे, temperance and again temperance का काड़ा है आपे, temperance बहुत आ रहा है guys, तो balance harmonious, balance बनाएंगे, communication होगा, और proper and perfect action आपके person आपके लि defensive mode लेने वाले, protective होने वाले हैं, तो आगे आपके person का next action लिए आपको लेकर करके अच्छा आगे है, मैंने जाम लोचकर जाधा काड़ ले लिए थे, कि मुझे लग रहा था कि यहाँ पर सारे लोगों के लिए message आ सकते है, single हो, extra marital हो, या कि marital हो, extra marital relationship आपके यह बात आ र आपको वहाँ पर नहीं मिलता है, और शारी उनके बात समझ में आगे कि emotional support होना कितना ज़रूरी होता है हर relationship में, यह person इसको ही importance देते हो है और आपके पास आते हो है दिख रहे एक solution के साथ, है archangel Michael, है archangel रफाइल की जाईए, और दूसे जोड चाहिए, मैं जानना चाहती तो अभी इनके पासंद का और इनके relationship का final outcome क्या रहने ही पाला के, जिस बताईए है, जिस बताईए, जिस आपके अगे जिस तो आगे है, इस जिस तो ग्रेंट को रेहे, तो आप इनको इतने आसानी से नहीं मान रहें, आप तो इनको complete culture order दे रहें, आप दे रहें, तो यह विशायद मज़िबर होई जाएंगे, culture order देने के लिए, 3 of source, जिंके 3rd party complete नहीं जा रहें, जाएंगे 3rd party कोई completely छोड नहीं पा रहें, इस बात के लिए के थोड़ा cold shoulder वाले जिम चले गया, मिस करेंगे, एक waiting zone दे करा है, थोड़ा time लगेगा इस relationship को stable होने के लिए, फिर बात में लग रहा है, coins के energy बहुता है, इनको coins के energy बहुता है, इनको coins के energy बहुत भी fast नहीं होती है, तो प्यार तो करेंगे, पासन किसी की पूरी पूरी यहां पे क्या बोले ना, patience का पूरा, हाँ, एक minute, जैसे रखो इसको, patience की पूरी परेक्ष्यन लेने वाले, बटन्थ में विजय आपकी होने वाली है, यहां पे, थोड़ा बात cold shoulder वाले game चलने बाला है, बात नहीं करेंगे, रुड़ो बोलेंगे, क्या आप बोलेंगे पती की बात, तो पती की बात यह रहींगे, कि धर्ट पटी जानी चाहिए लाइफ में, हमें stability चाहिए, हमें नाम चाहिए, official relationship यह नहीं करेंगे, तो फिर आपकी बोलेंगे, टाटा बाइबाइ, कोई बात नहीं, मिलते हैं ने फिर नम में या फिर किसी जनम में आप बोलते हैं दीक रहे हैं, तो फिर के अपास कोई solution नहीं है, culture का जब आप culture से देंगे, आप बोलेंगे हमें honesty चाहिए, हमें loyalty चाहिए, जो यह कुछ time के लिए नहीं दे पाएंगे, तो guilt में रहेंगे, मैं इसा नहीं कर पा रहा हूं, miss तो किया जा रहा है, याद तो आ आप बोलते हैं, और हैंगिंग में बनकर आप इस relationship में अब जादा लटकना नहीं चाहते हैं, आपको चाहिए clarity, वह नहीं दे पा रहे हैं, आप पाटी को नहीं छोड़ पा रहे हैं, आक्शन लेके आ रहे हैं, यहीं बात है, शाहिए अब तक का scenario है, तो अब तक यह हुआ है, तो उनके लिए अच्छी news है, किसी की wish fulfillment होने वाली है, और यह माज़रा चली ही रहा है अभी भी, तो हो सकते कुछ time और थोड़ा आपको wait करना पड़ेगा, क्योंकि pentacle का energy है, अब clarify करते हैं, जो energy बता ही हो, कहा दल जाएगी है, यह वेटिंग दोलाया है, win of source, three of friends and judgment, universe है time का wait कीजिए, judgmental time आ चुका है यहाँ पर, तो आपकी relationship के सबसे bell-belly demand है, कि you have to wait for certain time, universe बोल रहा है कि बच्चे थोड़ा patience रखो, अभी time आपके favor में नहीं है, या फिर आपके person आपसे time माल सकते, train of source, आपको लगेगा, कि फिर से आपके साथ धोका हो गया, कि फिर से आ start party इतने आसानी से तो नहीं जाने वाली है, यहां से आपको surrender mode पर आना चाहिए, आपको surrender कर दो, यूनियो उसके उपर, जो होगा, so होगा, king of source को verify करते हैं, जिसकी उसकी responsibility जिसको उसको दे देंगे, आपके person, तो यहां पर टेंटेंगे नहीं जा रही है, जैसे ही cycle खतब ह जाएगा, जिसकी उसकी responsibility जिसको उसको दे देंगे, आपके person, तो यह person life में दूबर आ रहे है, 10 month या फिर 1 year, किसी किसी के लिए, equal given take तो यह person definitely देंगे गाई, sun है, sun आगया तो बाती छोड़ी दो, यहां पर भीज़े तो आपकी हुने वाली relationship में victory आपकी है, bright future sponsor के साथ ही वह भी clarity के साथ कोई यहां पर problem नहीं है, अब तब तक क्या है न, इनको लगेगा कि अब आप इनके life में रहते हैं नहीं रहते हैं नहीं रहते हैं, कि आप कुछ ultimatum आपने दे दिया है, आपके life में तो option हैं, इनके अलगा भी कोई option आया है, और शायद आप इनको ultimatum दे सकते हैं, आपने दे सकते हैं तो कोई और choice है, तो हम उनके पास चले जाएंगे, तो इनके money fear है, आप इनके wait करेंगे, नहीं करेंगे, बट आप करेंगे, मुझे पता हैं, आपके life में इससे बड़िया कि इतनी पी option क्यों नाय हो, आप इस person कहीं wait करेंगे, आपने already decide कर लि हैं, time लगने वाला हैं, तो यह थोड़ा fear, यह थोड़ा डर, यह थोड़ी myosie, यह थोड़ी anxiety, यह थोड़ा पश्ता हुआ, guilt के साथ आप यह person रह रहे हैं, और कुछ न कुछ हथ तक energy आप यूपर भी overlap कर रही हैं, बट यह person भी आपको choice करते हैं, आपने तो already इनको choice करक बले आप इनको कुछ भी बोल दे, अब यह आपका relationship कौन सा भी है, married, unmarried, single, extramarital, कुछ भी है, आप इनके अलावा नहीं जाने वाले कहीं, बट यहाँ पर 9 आप यहाँ पर विश्तो ग्रांट होने वाली हैं, आपकी, आप बोलेंगे कि सब्र का फल बिठा होता है, यह ब fruitful decision सो मिलने वाले, conflict जो चल रहे थे, यह work के रहे थे, यह conflict कतम हो जाने वाले, यह person आपके life में आ रहे है, जो गया था life में, जगड़ा परके, वो chariot के साथ वापीस आ रहे है, आपके साथ family बना रहा है, अब जैते हैं, 600 points को clarify करते हैं, 600 points को clarify करते हैं, magician का काड़ा है, और यह कौन सान फोल गए, nine of pentacle, nine of pentacle की दो बार यहां पर जा गई है, guys, yes, wish fulfillment आपके होने वाली है, मिलने वाला है, आपको क्या, मिलने वाला है, आपको नाए, बड़ा अच्छा relationship जाएगा, शुरुवादी कहीं दोर थोड़ा, यहां पर difficult है, three of source को clarify कर र pentacle, three of source and ten of source, कोई married couple है, किसे ऐसे person ने आपको दोखा दिया है, आपके person ने जिनके साथ relationship बनाया है, वो भी कोई आपका, three of cup, three three में जा रही, वो भी आपका कोई ऐसा अपना था, जिनके साथ आपके person और आपका, हस ना खेन, ना उटना, बैट, ना डिन, पाटी, सब कुछ चल रहा था, आपको पता भी नहीं चला कि यह, कब आपके life में third party बन गए, आपके person के साथ affair शिरू हो गए, यह, तो वो गम आपको शायद बहुत खा रहा है, क्यूंकि यह जो दोखा मिला ना, एक तो अपने ही person से, दूसरे अपने किसी friend या फिर अपनी किसी करीवी रिष्टेदार से, यह टेनो सोर्स वाल गम है, जो आपके life में हमेशा रहा है, पर यहाँ पर त्रियाप कप के energy के साथ आ रहा है, मुझे लगता है third party को end कर देंगे आपके person, third party के साथ जो भी कुछ आपका past life का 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 अब हो जाएगा और celebration करते हुए दिखरे आपनी इस relationship में, king of point मुझे इसा लगता है, मिकिती की life की story बोल रही है, king of point को clarify कर रहा है, यहाँ पर seven of swords and three of swords, but यहाँ पर सभी के लिए नहीं कुछ लोगों के लिए यहाँ पर warning message भी है, financial status आपका ज्यादा अच्छ है तो दर के रहेगा, third party के effect में अगर आपके person फिर भी है, यहाँ पर three of pentacle, three of swords भी आया है, और ten of swords भी आया था, and bottom लड़े three of cup आया था, किसी किसी के person के working front में अगर third party मौझूद है, तो वो सकता है, यह person आपको बोलनी के लिए बोल सकते है, कि यह किसी कम के लिए जा रहे है, ब आगे केरी इसलिए हो रही कि third party आपके person के साथ अपने financial security के लिए जूड़ी है, और आपके person आपके साथ इनकी financial stability के लिए जूड़े है, कि आप कमाते हैं यह नहीं है, बट अगर आपके साथ इनको रिष्टा कतब करना पड़ेगा, तो definitely आपके person को financial बहुत कुछ देना प energy आपको लग रही है, जैसे कि अपने आपको अपना finance बचाना, stability बचाने, कुछ देना वेना है नहीं, बट अपना काम बें चालो रहने, किसी-किसी के person के एनर जा रही है, ज़्यादा accuracy के लिए आपके person कर साथ तो मैं यह बोल रही थी guys, वीडियो बीच में cut हो गई थी, तो मैं यह बोल रही थी, कि यहाँ पर जिनकी financial stability अच्छी है, तो उनको और जादा संभल करने के ज़रत है, मिनसे अगर यहाँ पर कोई male है, financial strong है, तो हो सकता है कि आपके spouse है, जो पार्टनर है, जो आपके साथ से financial support के लिए, फिप finance के लिए जुड़े है, असल में यह आपके साथ reconciliation union करेगा, और already third party में हैं, आपको पता था और यह पासन आपसे मिलते हैं, और यह आपके साथ, अगर ही अपके marriage spouse हैं, तो यह आपके साथ मिलते हैं, आपके साथ relationship स्टार्ट करते हैं, बट इनकी intention पर ही है कि third party को छोड़ के नहीं, third party को ख्यारी करके आ रहे है आपके साथ ही financial support के लिए आ रहे हैं, किसी किसी के लिए message आएं, तो अगर दिखियें, यहापे होता ही हर किसी को family प्यारी होती है, बच्चे होती है, status होता है, कोई नहीं चाते है कि life disturbed हो जाए, तो इसे में हम अपने spouse को chance देते हैं, आप chance दो, अपने life को stable करो, क्योंकि द आपके साथ रहेंगे, क्योंकि जो आपके person आपको reconcile हो रहे हो, पहले से ही शायद आप बहुत जादा money minded रहे हो, selfish रहे है, पैसे के मामले में काफी गीड़ी रहे है, देखते हैं, यहापे clean up cup, आप इंका true on condition प्यार करते हैं, इनकी सोगलतिया आप माफ कर देते हैं, आपक school भी दोरोशा तो नहीं है, बट आप आपके wife ने इतने स्राट करना चाहते हैं, कहीं न कहें, आपके इनकी उपर हुआ यह जो प्यारे to on condition प्यार, इसके चलते हैं, आप इनको choice देंगे, मुझे लगता है, आप जैसे कि मैंने बोला है, कि आप इनसे थोड़ा सत्तर एक थोड़ा practical mindset से थोड़ा दिमाक लगा कर चलेंगे, तो ऐसे चलेंगे, यूगि ऐसे चलना आपकी रेसिटूशन की डिमांड यह हैं, इस पासन के साथ चलना पड़ेगा, तब तक जब तक यह सही रास्ते में नहीं आते, इनको सही सीख नहीं मिलते हैं, अब इनके third party से hangout नहीं उतर रहें, ऐसे में, अपने आपको stable करने के लिए, third party के साथ इतना शाय साहरा नहीं है, इतनी शाय थाट party strong नहीं है, तो यह आप से जुड़ेंगे, means stability के लिए, emotional support के लिए आप से जुड़ेंगे, बट third party को भी लेके कारी करेंगे, किसी के लिए message आया है, तो ज कई नहीं पता था कि यह person जो आ रहा है, वो इतने आसानी से तो नहीं आएगा, इतनी आसानी से ठीकता को कि नहीं आ रहा है, star को clarify कर रहा है, यहाँ पर wish grant हो रही है, तक यहाँ पर devil and eight of swords के साथ, हो सकता ही, इनको किसी गलत जिसकी addiction लग गई है, आपकी wish तो grant हो रही है, ब इनके intention आपको पता है, तो भाप लेजेगा और उसके वाद इनको deal कीजेगा, यहाँ पर किसी का legal issue दिख रहा है, यहाँ पर किसी की उपर spell दिख रहा है, star with devil को भी में जोड़ो तो हो सकता है, आपके person already किसी के effect ने बहुत लंबे समय से trap है, आपके person के शाइद गलती हो भ पता है, बट अगर यह ऐसा कुछ नहीं किया है, तो आपके person कुछ ऐसा addiction में फस गये है, ऐसा addiction की लद लगी, जिसके कारण यह trapped है, तो इस addiction में तो यह आपके आपकी तिविश करांट हो रही है, बट इनके addiction आती लिए आगे चलका problematic हो सकती है, तो इसकी उपर आपको काम क करना पड़ेगा, अब इनके addiction, अगर यह male है, तो इनके drink के addiction या फिर कुछ और addiction इनको लग सकती है, फिमेले इनके addiction कुछ और हो सकती है, तो यह आप देख लिए आपके person के साथ, तो यह यहाँ पर overall message है, आपके person के साथ आपका रिष्टा जा रहा है, किसी-किसी के person के टॉक्सिक कमपनी, नास्टिक कमपनी, इसी संगत इनको लग गई है, वहाँ पर इस कारने निकल नहीं रहे, खुद निकलना चाहरे, बर ट्राफ हो गई, निकलना नहीं चाहरे, किसी के person की यह मजबूरी मुझे सुनाई दे रही है, तो यहाँ पर यह बात आ रही है, तो में तोड़ा नंबर इन डिटेर जाती है, कि देखिए, कुश्या आ रही है, बट मैं चाहती हूँ कि आप अंधे होकर न रहे, तो अलट होकर रहे हैं, यह तो खुश्या और ज्यादा ताइम आपके लाइफ में आ सकती है, या फिर लाइफ में कुश्या हमारे लाइफ में जाधा दिर रहेने के लिए, हमें क्या प्रिकॉशन लेनी चाहिए, इसलिए यह मेरा इतना डिटेर्ट प्रेडिक्शन हमेशा होता है, देखिए, मेरे रिडिंग से कोई एक दो लोग भी यहाँ पर हील हो जाते हैं, या फिस समझ में आ जाती है, या फिर इनको गाइड़ काड़ निकालके, छे साथ काड़ निकालके, मैं दिन में वीडियोस दाल सकती है, बट मुझे लगता है कि अपने और से यह जानी चाहिए, वैसे गाइस, यह जंडर क्रिक्टिव रिडिंग है, जंडर प्रेडिक्शन था, तो जितनी सिच्वेशन आप से रिजुनेट होत अपने आपको लेनी है, डिस्ट आपको छोड़ दीनी है, मिलते हैं हमारे निक्स पुरे में, तब तक के लिए बबार, टेक्या, लव्यो ओल